नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों India GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का। इस सेशन के अंदर साथियों अपने India GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। 10 मिनट की है क्लास होगी साथियों, इसके अंदर आपको 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिल जाएंगे। साथियों ये सभी क्वेश्चन उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी रहेंगे जिनमें India GK पूछा जाता है, चाहे SSC का एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, चाहे स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है, दक्षिणी भारत का मैनचेस्टर कौन सा नगर है कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। आपसे पूछा है दक्षिणी भारत का मैनचेस्टर कौन सा नगर कहलाता है? तो आंसर रहेगा कोयम्बटूर कहलाता है। इंपॉर्टेंट है, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपसे पूछा जा सकता है। कौन सा? कोयम्बटूर कहलाता है। भारत का कौन सा शहर सूती कपड़ों की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध है? तो आंसर रहेगा मुंबई। कौन सा? मुंबई है जो साथियों सूती कपड़ों की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध है, ये अपने को याद रखना है। आपसे पूछा है भारत का कौन सा शहर सूती कपड़ों की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध है? तो आंसर रहेगा मुंबई प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है एनएपीए उद्योग किसके लिए विख्यात हैं? तो आंसर रहेगा अखबारी कागज उद्योग के लिए। किसके लिए विख्यात हैं? अखबारी कागज उद्योग के लिए विख्यात हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत में इस्पात कारखानों का कौन सा समूह है आजादी के पश्चात बनाए गए थे? आंसर होगा भिलाई, दुर्गापुर और भद्रावती। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि भारत में इस्पात कारखानों का कौन सा समूह है जो आजादी के पश्चात बनाए गए थे? तो आंसर रहेगा भिलाई, दुर्गापुर और भद्रावती है साथियों, उनको आजादी के बाद बनाया गया था। और वर्तमान में अगर करंट अफेयर्स की बात करें तो साथियों इस्पात उत्पादन में अपना भारत कौन से स्थान पर है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये मैंने जानकारी आपके साथ शेयर कर रखी है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि कौन सा लोहा संयंत्र ब्रिटिश तकनीक सहायता से लगाया गया था? तो आंसर रहेगा दुर्गापुर वाला। आपसे पूछा है कौन सा लोहा संयंत्र ब्रिटिश तकनीक की सहायता से लगाया गया था? तो आंसर रहेगा दुर्गापुर वाला लगाया गया था। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है राउरकेला स्टील राउरकेला स्टील प्लांट किसके सहयोग से ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में स्थापित किया गया था? तो आंसर रहेगा जर्मनी। आंसर क्या हो जाएगा साथियों? इसका सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। आपसे पूछा है राउरकेला स्टील प्लांट किसके सहयोग से ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में स्थापित किया गया था? तो आंसर रहेगा जर्मनी में, जर्मनी के सहयोग से साथियों ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में स्थापित है जो किया गया था, याद रखना है। सिंधेरी, सिंदरी, सिंधरी किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? सिंधरी तो आंसर रहेगा रासायनिक उर्वरक। सिंधरी किसके लिए उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो आंसर हो जाएगा आपका रासायनिक उर्वरक के लिए। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना किनकी साझेदारी में स्थापित की गई थी? ये आपसे पूछा गया है कि जो दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर परियोजना है वो किसकी साझेदारी से स्थापित की गई थी? तो आंसर रहेगा भारत व जापान की साझेदारी से साथियों उसको स्थापित है जो किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्रीय स्थल कौन सा है? तो आंसर रहेगा कोलकाता हरोरा। ये भी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा गया है हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्रीय स्थल है जो कौन सा माना जाता है? कोलकाता और हरोरा माना जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड किसके लिए विख्यात है? ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स जो लिमिटेड है वो किसके लिए विख्यात है? तो आंसर रहेगा वायुयान उद्योगों के लिए। किसके लिए विख्यात है? तो आपका आंसर हो जाएगा वायुयान उद्योगों के लिए विख्यात है। बजबज समस्तीपुर तथा कटिहार के अंदर किसके लिए विख्यात है? तो आंसर रहेगा जूट में, जूट मिल के लिए। आपसे पूछा गया है कि बजबज समस्तीपुर तथा कटिहार जो केंद्र है किसके लिए विख्यात है? जूट मिल के लिए विख्यात है। ये अपने को याद है रखना है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत में सीमेंट उद्योग को किस वर्ष लाइसेंस से मुक्त किया गया था? ये भी इंपॉर्टेंट है कि भारत के अंदर साथियों जो सीमेंट उद्योग है उसको किस वर्ष लाइसेंस से मुक्त किया गया था? तो आंसर रहेगा उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर साथियों इसकी घोषणा है जो की गई थी, यानी इसको लाइसेंस से मुक्त कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक लाख उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आंसर रहेगा झारखंड है। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा झारखंड है। आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में सर्वाधिक लाख उत्पादक वाला राज्य कौन सा है? झारखंड में। ये पीछे एग्जाम में पूछा गया था शायद साथियों किसी ना किसी ना किसी में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कांडला बंदरगाह कहां पर है? तो आंसर रहेगा कच्छ की खाड़ी के अंदर है। आपसे पूछा है कांडला बंदरगाह कहां पर स्थित है? तो आंसर रहेगा कच्छ की खाड़ी के अंदर स्थित है। पारादीप का विकास जिन बंदरगाहों का भार कम करने के लिए किया गया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पारादीप का विकास जिन बंदरगाहों का भार कम करने के लिए किया गया था वो है कोलकाता और विशाखापट्टनम। इसे इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आपसे पूछा है पारादीप का विकास जिन बंदरगाहों का भार कम करने के लिए किया गया था वो कौन से हैं? तो आंसर रहेगा कोलकाता और विशाखापट्टनम है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो आंसर रहेगा एन एच सत्ताईस है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच सत्ताईस है, पूछा जा सकता है साथियों आपसे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर, उत्तर पश्चिम, उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन कस्बा कौन सा है? तो आंसर रहेगा झांसी, इसका मिलन कस्बा है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है उत्तर दक्षिण गलियार किन शहरों से होकर गुजरता है? तो आंसर रहेगा अंबाला, नागपुर और हैदराबाद, मुदेर। ये इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है कि उत्तर दक्षिण गलियारा किन शहरों से होकर गुजरेगा? अंबाला, नागपुर, हैदराबाद और मदेरू से गुजरेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है साथियों उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है, तो आंसर रहेगा आगरा। उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आगरा स्थित है। मैत्री एक्सप्रेस ट्रेन किन दो स्टेशनों के मध्य चलाई गई थी? तो आंसर है कोलकाता व ढाका के बीच। मैत्री एक्सप्रेस ट्रेन, ट्रेन किन दो स्टेशनों के बीच चलाई गई थी? तो आंसर रहेगा कोलकाता एवं ढाका के बीच में चलाई गई थी। अगला क्वेश्चन है इंटीग्रेट रोड एक्सीडेंट्स डाटाबेस किस संस्थान ने विकसित किया है? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट्स डाटाबेस किस संस्थान ने विकसित किए? तो आंसर रहेगा आईआईटी मद्रास के द्वारा। किसके द्वारा विकसित किए गए? आईआईटी मद्रास के द्वारा विकसित किए गए। अगला क्वेश्चन है कि किस शहर में सार्वजनिक परिवहन के लिए सबसे बड़ी मेट्रो प्रणाली है? तो आंसर रहेगा दिल्ली के अंदर है। आपसे पूछा है कि किस शहर के अंदर सार्वजनिक परिवहन के लिए सबसे बड़ी मेट्रो प्रणाली है? तो आंसर रहेगा आपका कौन सी है? तो आंसर हो जाएगा दिल्ली है। ये इंपॉर्टेंट है और पूछा जा सकता है साथियों आपसे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कौन सा स्टील कारखाना भारत की स्वतंत्रता से पहले स्थापित किया गया था? आपसे पूछा है कि कौन सा स्टील कारखाना भारत की स्वतंत्रता से पहले स्थापित किया गया था? आंसर रहेगा जमशेदपुर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपसे साथियों पूछा जा सकता है कौन सा है? जमशेदपुर है। इसको साथियों जो भारत की स्वतंत्रता थी उससे पहले स्थापित किया गया था। ये एक क्या है? स्टील कारखाना है, ये भी अपने को याद रखना है। किन इस्पात संयंत्रों का प्रबंधन सेल के द्वारा होता है? तो आंसर रहेगा भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला और बरनपुर है, इसके अंदर आते हैं। यानी किन इस्पात संयंत्रों का प्रबंधन सेल के नियंत्रण में होता है? तो आंसर होगा भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला और बरनपुर इसके अंदर आते हैं। तो साथियों, इस सेशन के अंदर मैंने आपके साथ 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो India GK के थे वो शेयर किए हैं। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes की यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। Infusion Notes की यूट्यूब चैनल पर साथियों सुबह छः बजे आपको इंडिया करंट अफेयर्स मिलता है और साढ़े छः बजे आपको मिलता है राजस्थान करंट अफेयर्स। कम समय में उसके अंदर साथियों बेहतरीन क्वेश्चन प्रोवाइड करवाने का प्रयास मेरा रहता है। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम पर जुड़िए, वहां पर आपको वन लाइनर के रूप में सुबह करंट अफेयर्स मिलता है इंडिया व राजस्थान का। इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण सरकारी भर्ती आती है उसकी जानकारी सर के द्वारा साथियों शॉर्ट वीडियो के माध्यम से वहां पर प्रोवाइड करवा दी जाती है। टेलीग्राम पर भी जुड़िए Infusion Notes के, वहां पर आपको डेली करंट अफेयर्स व मंथली करंट अफेयर्स व वीकली करंट अफेयर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं करंट की, उनकी भी जानकारी आपको वहां पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सेशन पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।